Assalamu alaikum everyone. I am MUHAMMAD AJMAL JUTT and welcome to you. Today we will discuss about the topic of electric flux through a surface enclosed a charge. Student, concept देखने के लिए हम देखते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन का रोज़ा, उसका गुंबद नज़र आ रहा है जो कि सोने की गोल्ड, सोने से बना हुआ है, गोल्ड से बना हुआ है। इसमें स्टूडेंट आप देख सकते हैं कि ये एक सफेयर है, क्योंकि हम देखना चाह रहे हैं कि electric flux through a surface in a close charge, एक चार्ज जो है वो एक सफेयर के अंदर है। स्टूडेंट इसमें आप देख लें ज़रा कि ये आपके पास जो मीनार नज़र आ रहा है ये गोल्ड से बना हुआ है और आप देख सकते हैं कि ये जो कोई भी सफ़ेयर सी कोई चीज़ होती है ये जो है ना एक छोटे छोटे पीसीस से मिलकर बनती है, ताकि जो है ना इसके ये गोल्ड जो है ये सारे का सारा इसके ऊपर कोई एक टाइल की फॉर्म में नहीं है, इसमें बिल्कुल छोटे छोटे पार्ट लगा के इसके ऊपर लगाए गए हैं। अगर उन पार्ट को आप अलग करें तो ये आप अलग इस फिगर में देख सकते हैं कि इसमें ये पार्ट्स जो हैं बिल्कुल एक रेक्टेंगुलर शेप में है, बिल्कुल एक स्ट्रेट फॉर्म में है। तो अगर आप किसी मेहराब चीज़ पे कोई चीज़ लगाना चाहते हैं, टाइल वगैरह लगाना चाहते हैं, तो हमें उसको छोटे छोटे पीसेस में करना होगा। तो इसीलिए हम ये यूज़ करना चाह रहे हैं कि अगर हम किसी सफेयर के अंदर Electric flux को फाइंड करना चाहें तो हमें उनको छोटे छोटे पीस में डिवाइड करना होगा। ओके स्टूडेंट, सबसे पहले हम देखते हैं कि electric flux through a surface enclosed a charge क्या है। इसके लिए आप देखते हैं कि हमारे पास एक सफेयर है जिसके अंदर हमने एक पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है। इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस हो रही हैं थ्री डायमेंशन में, आप देख सकते हैं, जिसमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड के अगर आप किसी जगह पे लेते हो उसका रेडियस are है, इस साइड पे भी देखोगे रेडियस are to होगा, रेडियस आर थ्री होगा, रेडियस आर फोर होगा। हम स्टूडेंट देखना चाह रहे हैं कि ये जो हमारे पास फ्लक्स है, चार्ज है, ये जो charge electric field line produce कर रहा है और एक एरिया में से पास हो रही है, जब कोई फील्ड लाइन एरिया में से पास होगी तो वो फ्लक्स कहलाता है। तो पहले तो हमने जो प्रीवियस लेक्चर में हमने ये देखा था कि आप एक टू डायमेंशन में या एक एरिया में से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास होंगी तो उसका चार्ज क्या होगा, उसका फ्लक्स क्या होगा। आज हम सफेयर में देखना चाह रहे हैं, लेकिन सफेयर में फाइंड करने का थोड़ा सा तरीका डिफरेंट है। स्टूडेंट इसके लिए हम क्या करते हैं, consider a close surface area in the form of sphere of radius R which has a point charge Q at its center as shown in figure. We want to find the value of electric flux through a closed surface area. Student explanation में हम देखते हैं कि हमने जो एरिया लिया था वो मैंने बोला था कि एरिया को हम जो है ना चारों तरफ एट ए टाइम फाइंड नहीं कर सकते। हमें क्या करना होगा, इस एरिया को स्मॉल पीसेस में, ये जो आपको नज़र आ रहे हैं स्मॉल पीसेस में इनको डिवाइड करना होगा, स्मॉल पैचेस बनाने होंगे और हर पैचेस से ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो हैं ये सेम प्रोड्यूस हो रही होंगी। तो हमने इस चार्ज को इसके अंदर, इस सफेयर के अंदर रखा हुआ है, जैसे एक बॉल है, बॉल के अंदर एक चार्ज को रख दें और एक साइड से बॉल को थोड़ा सा पैचेस लगा लें, यहाँ से कट कर दें तो आपके पास एक एरिया सा बन जाएगा जो आपको नज़र आ रहा है। तो जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन समझ लो यहाँ से निकल रही है, तो मैं इसको फाइंड करना चाह रहा हूँ। इस एरिया का नाम जो है एरिया ए है और इस यहाँ से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आ रही है वो ई हो गई। अगर हम इस साइड से ले लें, यहाँ से एरिया टू होगा, ई वन होगी, ई टू होगा, यहाँ से भी एरिया लेंगे तो एरिया थ्री, एरिया ई थ्री होगा, यहाँ से एरिया फोर ई फोर होगा, यहाँ से एरिया एन ए फोर होगा। तो स्टूडेंट देखें ज़रा हमने क्या किया है, now we divide the total surface area in sphere into n number small elements of area. ये हमने एरिया वन ले लिया, एरिया टू ले लिया, एरिया थ्री ले लिया, एरिया एन ले लिया। मसलन कि हमने ये स्मॉल स्मॉल पैचेस जो है, ये फिगर में मैं शो कर रहा हूँ, इस तरह के पैचेस ले लिए हैं जिसका आपने नाम रख दिया है कि ये आपके पास स्मॉल जो पैचेस हैं उनका area A one, A two, area three है। इसी तरह हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो चार्ज रखा हुआ था वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस कर रहा है, उसका भी आप लेंगे the electric intensity corresponding to the area elements are E one, E two, E three up to so on E N है। स्टूडेंट आपने देखा था कि फ्लक्स कैसे फाइंड कर सकते हैं। फ्लक्स जो होता है वो डॉट प्रोडक्ट होता है for electric field intensity and vector area. तो हम देखते हैं स्टूडेंट हर पीसेस के लिए अलग अलग। ये हमारे पास जो Electric flux का फार्मूला यहाँ पे दोबारा शो कर दिया है। Electric flux होता है ई डॉट ए। तो total surface of the sphere is divided into small particle, small patches having a magnitude. जिस तरह डेल्टा वन एरिया वन है, डेल्टा एरिया टू है, डेल्टा एरिया थ्री है, up to so on delta N आ गया। इसका मतलब कि आपने छोटे छोटे पीसेस बना लिए चारों तरफ। उसके बाद आप इसकी वेक्टर फॉर्म देख लें, ये डेल्टा ए वन क्योंकि ये वेक्टर एरिया है, इसकी डायरेक्शन होती है एक, तो आप इसमें इनकी डायरेक्शन वेक्टर डेल्टा लगा दिया है डेल्टा एन तक। इसी तरह electric field intensity at the centre of the vector area are E one, E two, E three, E N. इसी तरह इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो आपने पहले स्टडी किया। अब स्टूडेंट इसकी मैथमेटिकल फॉर्म हम देखते हैं कि हमारे पास जो फ्लक्स था, एक साइड पे देखेंगे तो उसका फ्लक्स वन होगा, अगर दूसरे पैचेस में देखेंगे फ्लक्स टू होगा, तीसरे पैचेस में देखो तो फ्लक्स थ्री होगा, चौथे पैकेज में देखेंगे फ्लक्स फोर होगा और एन पैकेज में देखेंगे तो आपको फ्लक्स एन नज़र आएगा। इसी तरह हर एरिया पे जो Electric flux होगा वो आपके पास इस तरह पुट कर दे, क्योंकि फ्लक्स की वैल्यू आपने देखा था क्या होती है जी, E dot delta A. Flux two one होगा तो उसकी E one delta A one होगा, अगर फ्लक्स टू होगा तो E two delta E two होगा, इसी तरह अगर फ्लक्स थ्री होगा E three delta E three होगा, और इसी तरह अगर एन नंबर आप एलिमेंट ले रहे हो तो वहाँ पे Elect, जो है ई एन डेल्टा एन इसका फ्लक्स होगा। ओके, अब स्टूडेंट आप ऐसा करते हैं कि इनकी डायरेक्शन देख लें कि आपके पास है as the direction of electric intensity and the vector area is same for each patches, therefore angle between them will be zero. Student कल आपने देखा था कि कॉस थीटा ज़ीरो होगा तो cos zero is equal to one की इक्वल होता था, तो यहाँ पे आपने डॉट प्रोडक्ट ख़त्म कर दिया है, E one delta A one plus E two delta A two plus E three delta E three E N delta N. Student जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, चार्ज जो आपने लिया हुआ है वो सेम होगा, हर तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन वो सेम होगी, ई वन के ई टू के इक्वल होगी, ई थ्री के इक्वल होगी, ई फोर के इक्वल होगी। तो हम क्या करेंगे, हमने जो प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था फील्ड ऑफ फोर्स में, वहाँ पे हमने देखा था इलेक्ट्रिक फील्ड की value E is equal to one by four pi epsilon naught Q over R square निकाली थी। ये स्टूडेंट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू आपने निकाली थी। अब आपने क्या करना है कि जहाँ पे आपके पास ई है वहाँ पे आपने ये वाली वैल्यू पुट कर देनी है और बाकी सफेयर का जो एरिया है उसको देख लेते हैं। अब इसमें देखें स्टूडेंट हमारे पास है flux E is equal to E multiply by जो एरिया वन, एरिया टू, एरिया थ्री आपने लिया था वो वाला एरिया सफेयर का, ये अब सारे के सारी टोटल सफेयर आपने यहाँ पे ले ली है। तो इसको मैं नाम रख देता हूँ कि टोटल एरिया ऑफ सफेयर ये आपके पास मौजूद है, बाकी ई इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है। अब क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की ये वाली वैल्यू स्टूडेंट आपने पुट की है one by four pi epsilon naught Q over R three multiply by total area of sphere. जो सफेयर की फॉर्म में कोई चीज़ होती है, कोई बॉडी स्फेयर की फॉर्म में होती है, उसका एरिया जो होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है। ये फोर पाई आर स्क्वायर वहाँ पे आ गया। स्टूडेंट इसमें देखिए मैंने पाई पाई को कट किया हुआ है, एप्सिलॉन not epsilon not को साथ आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट किया गया है। तो हमारे पास जो फाइनल रिजल्ट आता है वो flux E is equal to Q by epsilon naught आ रहा है। स्टूडेंट ये देखिए इसमें क्या चीज़ शो कर रही है कि चार्ज जो फ्लक्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है क्यू के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एप्सिलॉन not के। एप्सिलॉन not आपको पता था कि ये आपके पास मीडियम होता है, फ्री स्पेस की परमिटिविटी होती है। अब हम देखते हैं स्टूडेंट कि हमारे पास जो Electric flux है वो independence of the shape of sphere है। हमने स्टूडेंट देख लिया था कि जैसे कि ये आपके पास एक शेप है, अगर चार्ज रखते हैं तो शेप किसी किस्म की भी हो, सफेयर की शेप किसी किस्म की भी हो, तो Electric flux उस पर डिपेंड नहीं करता कि ये रेक्टेंगुलर फॉर्म में है, ये स्फेरिकल फॉर्म में है, ये रिजिड बॉडी है, या किसी तरह का भी है, Electric flux उस पर डिपेंड नहीं करता। Electric flux जो डिपेंड करता है, ये देखें जैसे ये भी मैंने चार्ज लिए हुए हैं और ये भी मैंने एक चार्ज लिए, अलग अलग शेप ली हुई है। तो इसमें ये चीज़ शो हो रही है कि जो है consider an arbitrary shape close surface enclosing a sphere which contain plus Q on its center as shown in figure. It can be seen that the flux through arbitrary shape closed surface is same as that through the sphere. Hence the total flux through a closed surface not dependent on the shape and geometry of the closed surface. तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने किसी बॉडी के अंदर आपने चार्ज लिए हुए हैं स्टूडेंट, तो वो क्या है कि कहता है कि वो चार्ज ये नहीं डिपेंड करता कि इसकी शेप कैसी है और इसकी ज्योमेट्रिकल फॉर्म क्या है, ये डिपेंड किस पे करता है वो देख लेते हैं हम आखिरी स्लाइड में। ये हमारे पास है फ्लक्स डिपेंड करता है, जैसे कि हमने फिगर में देखा, ये जो फिगर निकाली थी पीछे, flux is equal to Q over epsilon naught, ये फ्लक्स निकाला है। इसमें हम देखो फ्लक्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है क्यू के, तो इसका मतलब flux depends upon medium and charge enclosed in sphere. अगर सफेयर के अंदर चार्ज ज़्यादा है तो फ्लक्स ज़्यादा होगा, पॉजिटिव एक जैसे चार्ज होने चाहिए, पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा है तो फ्लक्स ज़्यादा होगा।
इसका एक मतलब ये हुआ क्योंकि क्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, फ्लक्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है क्यू के। और दूसरी बात आप फिगर में देख रहे हो, फ्लक्स इन्वर्सली प्रोपोर्शनल एप्सिलॉन नॉट के, जैसे ये वाली फिगर निकाली एप्सिलॉन नॉट देख लें ज़रा, क्यू एप्सिलॉन नॉट है, इसके इन्वर्सली रिलेशन है इनका। तो अगर किसी बॉडी के अंदर मीडियम होगा, दो चार्ज के अंदर जैसे मीडियम आ जाएगा, मीडियम क्या होता है कि अगर आपने कोई चीज़ रख ली है, मसलन कि लकड़ी रख ली है दो चार्ज के दरमियान में, अगर दो चार्ज के दरमियान में आपने कोई मीडियम रख लिया है, तो पानी रख लिया है, या आपने ट्रांसफार्मर के अंदर देखा होगा कि एक पानी होता है, डिस्टाइल सा वाटर वाटर होता है, ऑयल होता है, तो ये चार्ज पे डिफेक्ट करते हैं, ये इनका इन्वर्सली फ्लक्स इनकी वजह से, मीडियम की वजह से डिक्रीज़ हो जाता है। स्टूडेंट एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो नोट में शामिल है, if surface enclose positive as well as negative charge, कि अगर हमारे पास ये एक सरफेस है, इसके अंदर अगर हम पॉजिटिव चार्ज को भी रख देते हैं और नेगेटिव को भी रख रख देते हैं और इनकी मैग्नीट्यूड सेम होनी चाहिए, तो फिर फ्लक्स कितना होगा? फिर फ्लक्स ज़ीरो होगा। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपस में मिलकर न्यूट्रल कर देंगे, तो वो हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज नहीं होगा। जैसे कि ये हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज है स्टूडेंट, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आउट हो रही है, हम देखना चाहते हैं इसका फ्लक्स पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा। हमने मतलब कि स्फीयर के अंदर पॉजिटिव चार्ज लिया है तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आउट हो रही है, तो इसका फ्लक्स पॉजिटिव होगा। स्टूडेंट अगर हम स्फीयर के अंदर कोई नेगेटिव चार्ज ले लेते हैं, जैसे ये शो कर रहे हैं, तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इसके इनवर्ड होंगी, ये आपने पीछे पढ़ा था, इनवर्ड डायरेक्शन में होती है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, तो इसका फ्लक्स नेगेटिव होगा। स्टूडेंट ये मैंने एक फिगर शो की हुई है, इसमें ये मेरे पास दो चार्ज हैं, एक या चार्ज ये एक चार्ज ये है। अगर मैं इनके दरमियान में एक मीडियम ले लेता हूँ तो इसके दरमियान में जो है Electric flux वो डिक्रीज़ हो जाएगा, क्योंकि Electric flux डिपेंड कर रहा है दो चीज़ों पे, एक डिपेंड कर रहा है इनकी मैग्नीट्यूड पे, अगर ये दस कूलम है, दस कूलम है, तो अगर हम बीस बीस कूलम कर देते हैं तो फ्लक्स बढ़ जाएगा क्योंकि हम चार्ज की वैल्यू बढ़ा दी। अगर हम इनके दरमियान में मीडियम रख लेते हैं, कोई भी लकड़ी रख लेते हैं, कोई हम प्लास्टिक रख लेते हैं, तो इनकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, इनकी जो flux electric field intensity change होगी, फोर्स कूलम फोर्स चेंज होगी, तो उसके बाद फिर क्या कह सकते हैं कि फ्लक्स चेंज होगा। ओके स्टूडेंट, ये था आपके पास स्लाइड जो आपने स्टडी किया। अब नेक्स्ट हम देखेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट।